अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर।
अपनी हिंदी सुधारें। खल और शठ दोनों दुष्ट हैं, अपने अपने ढंग की नापाक हरकतों में माहिर। पर कुल मिलाकर खल बड़ा है। खल क्रूर होता है, शठ धोखेबाज। चाणक्य ने खल की तुलना सांप से करके उसे सांप से अधिक क्रूर बताया है, क्योंकि सांप मंत्र और औषधि से वश में आ जाता है, पर खल नहीं। खलनायक को याद कीजिए, जिसका इलाज पिटाई, धुनाई, जेल या मृत्यु से ही हो पाता है। खल निर्लज्ज होता है, चुगलखोर होता है, नीच होता है। मैं मूरख खलकामी, कृपा करो भरता। खल धातु का एक अर्थ है गिरना। शठ में शठ धातु है, जिसका अर्थ होता है धोखा देना और चोट मारना। यद्यपि नीति के नाम पर यह कहा जाता है कि शठ के साथ शठता बरतनी चाहिए, शठे शठ्यम समाचरे, लेकिन यदि आप शठ नहीं हैं तो ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि शठ छली होता है, चालाक होता है, वो ठग होता है। साहित्य में शठ नायक ऐसा धोखेबाज प्रेमी या बनावटी प्रेम करने वाला पति होता है जो अपना अपराध छिपाने में चतुर हो। चतुर होने के कारण वो झगड़ा करने वालों और वालियों के मध्य समझौता कराने वाला मध्यस्थ भी होता है। कई बार ये वालियाँ उसकी पत्नी और प्रेमिका ही होती हैं। अंत में दो गालियाँ और बेहया और धूर्त। इनमें से पहले का नाता खल से है और दूसरी का शठ से।
आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति।